जय हिंद, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Ashutosh Pandey all rounder classes में। आज हम लोग पढ़ेंगे इतिहास में sindhu sabhyata के जो पुरातत्विक स्थल हैं, इससे पहले हमने पढ़ा था और जो नहीं पढ़ा था आज हम इन सबको खत्म कर देंगे और हम वही पढ़ा रहे हैं जो एग्जाम में आने लायक क्वेश्चन है। तो चलिए देखते हैं। वनमाली, वनमाली जो है रंगोई नदी के किनारे स्थित है। वनमाली रंगोई नदी के किनारे स्थित है, हरियाणा का हिसार जिला में है। हरियाणा के हिसार जिले में है वनमाली। इसकी खुदाई 1974 में रविंद्र सिंह बिष्ट ने की थी। इसकी खुदाई 1974 में रविंद्र सिंह बिष्ट ने की थी। यहाँ पे जल निकासी की व्यवस्था नहीं थी। यहाँ के घरों में सोख्ता मिला है। यहाँ की सड़कें टेढ़ी मेढ़ी थी। चलिए, सुरकोटदा, सुरकोटदा इसकी खोज 1964 में जगपति जोशी ने किया था। यहाँ से कलश सावधान मिले हैं। यहाँ से कलश सावधान और घोड़े की हड्डी मिली है। यह गुजरात के कच्छ जिले में स्थित है, सुरकोटदा। फिर देखिए लोथल, यह गुजरात के अहमदाबाद जिला में स्थित है। लोथल, लोथल जो है गुजरात के अहमदाबाद जिला में स्थित है। यह भोगवा नदी के किनारे है। यह भोगवा नदी के किनारे है। खो-, इसकी खोज उन्नीस सौ चौवन में रंगनाथ राव के द्वारा की गई थी। इसकी खोज उन्नीस सौ चौवन में रंगनाथ राव के द्वारा की गई थी। यहाँ से क्या क्या मिला है, तो यहाँ से गोंदीवाड़ा मिला है। यहाँ फारस की मुहर मिली है जो विदेशी व्यापार का संकेत देती है। यह घर के दरवाजे सड़कों की ओर खुलते थे। यहाँ से युगल सावधान मिले हैं जो सती प्रथा का, सती प्रथा का प्रतीक है। रंगपुर में देखते हैं अब रंगपुर, यह गुजरात में स्थित है। रंगपुर कहाँ स्थित है, तो गुजरात में स्थित है। यह सुखभादर नदी के किनारे स्थित है। यह सुखभादर नदी के किनारे है। इसकी खुदाई उन्नीस सौ तिरपन से चौवन में रंगनाथ राव के द्वारा की गई थी। रंगपुर की खुदाई जो है उन्नीस सौ तिरपन से चौवन में रंगनाथ राव के द्वारा की गई थी। यहाँ से धान की भूसी मिली है, तो यहाँ से क्या मिली है, धान की भूसी मिली है रंगपुर से। अब देखिए कोट दीजी, कोट दीजी जो सिंधु नदी के किनारे है, पाकिस्तान के खैबरपुर नामक स्थान पे है। कोट दीजी कहाँ है, तो सिंधु नदी के किनारे है और पाकिस्तान के खैबरपुर नामक स्थान पे है। इसकी खुदाई फजल अहमद ने उन्नीस सौ तिरपन में करवाई थी। इसकी खुदाई फजल अहमद ने उन्नीस सौ तिरपन में करवाई थी। अब आते हैं आलमगीरपुर, यह उन्नीस सौ अंठावन में इसकी खुदाई यज्ञदत्त शर्मा ने करवाई थी। आलमगीरपुर में इसकी खुदाई यज्ञदत्त शर्मा ने उन्नीस सौ अंठावन में करवाई थी। यह हिंडन नदी के किनारे है और उत्तर प्रदेश के मेरठ जिला में है। यह हिंडन नदी के किनारे है और उत्तर प्रदेश के मेरठ जिला में है। एक बार ऊपर नीचे फिर हम पढ़ेंगे इसको। देखिए वनमाली जो रंगोई नदी के किनारे है, हरियाणा का हिसार जिला में है। इसकी खुदाई उन्नीस सौ में रविंद्र सिंह बिष्ट ने की थी। यहाँ पे जल निकासी की व्यवस्था नहीं थी। यहाँ के घरों में सोख्ता मिला है। यहाँ की सड़कें टेढ़ी मेढ़ी थी। सुरकोटदा सुरकोटदा यह इसकी खोज उन्नीस में जगपति जोशी ने किया था। यहाँ से कलश सावधान और यहाँ से कलश सावधान और घोड़े की हड्डी मिली है। यह गुजरात के कच्छ ज़िले में स्थित है। इस अब आते हैं लोथल में। यह गुजरात के अहमदाबाद जिला में है। लोथल जो है गुजरात के अहमदाबाद जिला में है। यह भोगवा नदी के किनारे है और इसकी खोज उन्नीस सौ चौवन में रंगनाथ राव के द्वारा की गई थी। इसकी खुदाई 13 फरवरी 1955 से 19 मई 1960 के बीच भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के द्वारा की गई थी। यहाँ से गोंदीवाड़ा मिला है। यहाँ फारस की मुहर मिली है जो विदेशी व्यापार का संकेत देती है। यह यहाँ घर के दरवाजे सड़कों की ओर खुलते थे। यहाँ से युगल सावधान मिले हैं जो सती प्रथा का प्रतीक है। रंगपुर यह गुजरात में स्थित है। रंगपुर जो है गुजरात में स्थित है। यह सुखभादर नदी के किनारे स्थित है। इसकी खुदाई उन्नीस सौ तिरपन से चौवन में रंगनाथ राव के द्वारा की गई थी। यहाँ से जो मिला है धान की भूसी मिली है। हम वही क्वेश्चन पढ़ा रहे हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो एग्जाम में आने चाहिए। कोट दीजी सिंधु नदी के किनारे कोट दीदी दीजी स्थित है। पाकिस्तान के खैबरपुर नामक स्थान पे है। इसकी खुदाई फजल अहमद ने उन्नीस सौ तिरपन में करवाई थी। आलमगीरपुर उन्नीस सौ अंठावन में इसकी खुदाई आलमगीरपुर में उन्नीस सौ अंठावन में इसकी खुदाई हुई थी। यज्ञदत्त शर्मा ने करवाई थी। यह हिंडन नदी के किनारे है और उत्तर प्रदेश के मेरठ जिला में है। इतना हम लोगों ने पढ़ लिया, आप लोग इसको दोहरा तेहरा के देखिएगा। और अब हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो में। जय हिंद।